देश मेरा जल रहा है आग लगी है सीने में हुक्मरा सव्यफ्त हैं खून गईब का पीने में तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूं घायल भारत चीख रहा है चीख सुनाने आई हूं मैं आरक्षी खुश्बू चौहान केंद्रे रिजर पुलिस बल आज सदन की राय से असहमत होते हुए वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तूत करूँगी महोदय दर्द हद से तब गुजरने लगता है जब मेरी आखों के सामने ताज पुलवामा छत्तिस गड़ में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सिनी लाल रंकी सडकों के दरश्य सामने आते हैं उस पर मेरे प्रतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों के अनुपालना करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है महोदय आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत आज कल फेहराने से जादा मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूँ महोदय फिरदय तो उस दिन फट गया जब बुड़ी मा अपने बेटे के चितलों को देख कर बोली कि साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ महोदय आज इन मानवा धिकारों के कारण इन आतंकियों के बंगलों की आकाओं की नाकफनी हस्ती है और शहीद हुए हमारे जवानों के आँगन की तुलसीर रोती है जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेधना चिख कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया इसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े-बड़े युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं परन्तु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंधे हुए हैं कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं क्योंकि महोदै भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता है वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली गोली को ये तैकर ना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है कि चाहे वो किसी निर्दोश को लगे या ना लगे परन्तु किसी निर्दोश को नहीं लगनी चाहिए यदि ऐसा हुआ तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेग नहीं तिल का ताड़ बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी और महोदे मानवाधिकार के तले किसी जवान को दबा कर युद्ध के मैदान में छोड़ देना कोई वीरता नहीं एक आत्म हत्या है क्योंकि महोदे फूल को श्रिंगार दो ये मुम्किन नहीं और एक वीर को जहनकार दो ये मुम्किन नहीं जो हाथ बांदे सेना के ऐसे मानवाधिकार का पालन संभब नहीं महोदे आज सत्यनिष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंकवादियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल स हाथ तक दोना पड़ सकता है और महोदे अपनी नोकरी को बचाने की खातिर एक जवान आज ये सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परंतु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हालात कुछ ऐसे हो गए है कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला और जा रहा है हवाओं पर भी रोब डाला जा रहा है अरे हम ही तो बुनियाध है आन्तरिक शुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है महोदे जब पुलवामा में 44 जवान सहीद हुए 36 गड़ में 76 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं हुआ परन्तु जब JNU विस्पि ध्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सर्मिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ज्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की बेटी अपनी भारती सेना की तरफ से आज ये ऐलान करती हूँ कि उस घर में घुसकर मारेंगे जिस घर से अफजल निकलेगा वो कोख नहीं पलने देंगे जिस कोख से अब जल निकलेगा उठो देश के वीर जवानों तुम सिंग बन कर दहार दो और एक तिरंगा जंडा उसका नहिया के सीने में गार दो महोदै अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते हुए आतंगबाद और उग्रवास से कभी नहीं निप्टा जा सकता महनवादिकार के नाम की दुहाईयां देने वालो सीमा पर लड़ा नहीं जाता चर्कों से शोलों के आगे रामायर पढ़ी नहीं जाती सीमा पर गोलों के आगे दर्ती के घोर गुहाँ से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एटम बम से रक्षा के बल एटम बम ही कर सकता है जैहिन चैभर